आँखों में पानी रखो, होठों पे चिंगारी रखो। जिंदा रहना है तो तरकीबें बहुत सारी रखो। राह के पत्थर से बढ़ के कुछ नहीं है मंजिलें। रास्ते आवाज़ देते हैं, सफ़र जारी रखो। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 20 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके मैं मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी आपके फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी हेल्प हो सके। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 के अनुसार भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो इसमें दोस्तों भारत को स्थान मिला है, भारत को रैंकिंग मिली 108, 108वीं रैंकिंग मिली है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि 18 दिसंबर 2018 को world economic forum global gender gap report जारी की गई है और इस रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों भारत जेंडर गैप सूचकांक 2018 में 108वें स्थान पर रहा। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना कि पहले स्थान पर कौन था, तो फर्स्ट नंबर पर दोस्तों आइसलैंड, ठीक है, आइसलैंड। और इसमें दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुसार भारत स्वास्थ्य और इसमें अस्तित्व की दुनिया में तीसरे सबसे कम स्थान पर है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसमें नंबर वन पर है आइसलैंड, जबकि भारत को कौन सा स्थान मिला है, 108वां स्थान मिला है, ठीक है। तो अभी दोस्तों हाल में जो दो अठारह में कुछ रिपोर्ट प्रकाशित हुई है जिसमें भारत को रैंकिंग मिली, उससे रिलेटेड आपको कुछ मैं बता देता हूँ, कुछ करंट अफेयर्स क्वेश्चन। विश्व हैप्पीनेस इंडेक्स दो अठारह में भारत को स्थान मिला था दोस्तों वन थर्टी थ्री, एक सौ तैंतीसवां स्थान मिला था, ठीक है। इसके अलावा ई कचरा उत्पादन दो अठारह में भारत को स्थान मिला था पाँचवां, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है मानव विकास सूचकांक। मानव विकास सूचकांक दो अठारह में भारत को स्थान मिला वन थर्टी, ये जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट वन थर्टी, एक सौ तीसवां स्थान मिला मानव विकास सूचकांक में, जबकि इसमें वैश्विक शांति सूचकांक में मिला दोस्तों वन थर्टी सिक्स, ठीक है, वैश्विक शांति सूचकांक में, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों प्रत्यक्ष विदेशी निवेश विश्वास सूचकांक में ग्यारहवां स्थान मिला है, ठीक है। तो ये कुछ मैंने आपको जो रैंकिंग बताई जरूर याद रखिएगा, नोट कर लीजिए, आपके आगामी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट दो अठारह के अनुसार भारत को कौन सा स्थान दिया गया है, एक सौ आठवां, जबकि पहले नंबर पर कौन है, आइसलैंड है। चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने 18 दिसंबर 2018 को शिक्षा सेतु ऐप, शिक्षा सेतु ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट ने, ठीक है, हरियाणा गवर्नमेंट। देखिए दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट ने 18 दिसंबर को शिक्षा सेतु ऐप लॉन्च किया है और यह ऐप दोस्तों छात्रों को राज्य के सभी सरकारी कॉलेजों में उपस्थिति शुल्क, ऑनलाइन प्रवेश और छात्रवृत्ति पर जानकारी प्रदान करेगा।
दोस्तों, यह ऐप छात्रों और शिक्षकों को महत्वपूर्ण नोटिस, परिपत्र और अन्य कार्यक्रमों को त्वरित अपडेट भी प्रदान करेगा और इससे छात्रों को असाइनमेंट पर भी जानकारी मिलेगी। ठीक है, तो ये जो ऐप है शिक्षा सेतु ऐप हरियाणा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया। ये हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। सीएम कौन है वर्तमान में? मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। वहीं बात करें अगर राजस्थान की, तो हाल में जो विधानसभा चुनाव है राजस्थान में, नए मुख्यमंत्री बन गए हैं अशोक गहलोत। डिप्टी सीएम बनाया गया है, यानी उप मुख्यमंत्री बनाया गया सचिन पायलट को, तो ये जरूर याद रखिएगा। ठीक है, नए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। ठीक है दोस्तों, चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है 2018 के लिए पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ द ईयर किसे नामित किया गया है? पेटा क्या है ये? तो ये पेटा का फुल फॉर्म होता है people for the ethical treatment of animals, P E T A. ठीक है, people for the ethical treatment of animals. तो ये मिला है दोस्तों सोनम कपूर को। ठीक है, सोनम कपूर को नामित किया गया, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, सोनम कपूर को अपने पशु समर्थक प्रयासों के लिए 2018 पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि people for the ethical treatment of animals यानी पेटा जो है वर्जीनिया यूएसए में स्थित एक पशु अधिकार संगठन है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? यूएसए वर्जीनिया में। आपको बता दें दोस्तों कि पेटा इंडिया के person of the year award के लिए पिछले जो प्राप्त करता है इसमें से अनुष्का शर्मा, डॉक्टर शशि थरूर, हेमा मालिनी और अन्य नाम शामिल है इसमें। इससे पहले किसको किसको मिल चुका है? अनुष्का शर्मा, डॉक्टर शशि थरूर और हेमा मालिनी को। दोस्तों आपको बता दें कि पेटा की स्थापना कब हुई थी? 1980 में हुई थी पेटा की स्थापना। इसका हेडक्वार्टर मैंने आपको बताया वर्जीनिया यूएसए में है। ठीक है, और इसका फुल फॉर्म मैंने आपको बता चुका हूँ, people for the ethical treatment of animals, याद रखिएगा। तो 2018 का लेटेस्ट याद रखिएगा, पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ द ईयर किसे नामित किया गया? सोनम कपूर को। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर किया करें। आज का टारगेट लाइक्स है सत्रह हज़ार का, फटाफट वीडियो लाइक कर दो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, हाल ही में किस मंत्रालय ने संगीत कला संगम का आयोजन किया है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने। ठीक है, ऑप्शन सी मानव संसाधन विकास मंत्रालय। आपको बता दें दोस्तों कि 18 दिसंबर 2018 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने संगीत कला संगम का आयोजन किया था। आपको बता दें कि संगीत कला संगम में केंद्रीय विद्यालयों और नवोदय विद्यालयों के कला और संगीत शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय मंच प्रदान करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। वर्तमान में दोस्तों मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो वर्तमान में हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर। और बात करें अगर महिला बाल विकास मंत्रालय की, तो वर्तमान में कौन है महिला एवं बाल विकास मंत्री? ये हैं दोस्तों मेनका गांधी। तो ये दोनों फैक्ट आप याद रखिएगा। तो किस मंत्रालय ने संगीत कला संगम आयोजन किया? मानव संसाधन विकास मंत्रालय। क्वेश्चन फिफ्थ है, राष्ट्रीय बाल रंग 2018 का आयोजन कहाँ किया जाएगा?
तो दोस्तों राष्ट्रीय बाल रंग दो अठारह का आयोजन किया जाएगा भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। यह 20 दिसंबर को भोपाल में दो दिवसीय राष्ट्रीय बाल रंग का आयोजन किया जाएगा। यह इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय के सहयोग से मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा आयोजित किया जाएगा, ठीक है। इसमें दोस्तों अठारह राज्यों और दो केंद्रशासित प्रदेशों के विभिन्न विद्यालयों के छात्र जो लोक नृत्य, गीत और अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रम इसमें प्रस्तुत करेंगे, ठीक है। तो भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। मध्य प्रदेश में भी हाल ही में जो चुनाव हुआ है उसमें नए मुख्यमंत्री बन गए हैं कमलनाथ, तो याद रखिएगा। अभी हाल में जो पाँच विधानसभा, पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम और तेलंगाना। इस पर मैं हालांकि वीडियो बना चुका हूँ, यदि आपने नहीं देखा है चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इसरो का कौन सा उपग्रह 19 दिसंबर 2018 को आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा से कक्षा में प्रक्षेपित किया गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा G sat seven A, option C correct हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों इसरो का जी सैट सेवन ए उपग्रह 19 दिसंबर को आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा से कक्षा में प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है। इसको बता दोस्तों कि इसका जो वजन है टोटल 2250 किलोग्राम और जी सैट सेवन एक भूगर्भीय संचार उपग्रह है और भारतीय क्षेत्र में के you band में संचार सेवा प्रदान करेगा। जी सैट का फुल फॉर्म क्या होता है? जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। इसरो के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। I S R O, Indian Space Research Organisation, इसकी स्थापना कब हुई थी इसरो की? इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। अभी SSC एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, कई बार पूछा जाता है SSC RAILWAY एग्जाम में 1969 में, ठीक है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी इसरो की। इसरो के वर्तमान चेयरमैन कौन है जरूर याद रखिएगा, डॉक्टर के सिवान है, ठीक है, डॉक्टर के सिवान। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसे कैप जेमिनी इंडिया के अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों श्रीनिवास कंदुला को, ऑप्शन डी। आपको बता दें दोस्तों कि कैप जेमिनी ने श्रीनिवास कंदुला को कैप जेमिनी इंडिया के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया है। आपको बता दें दोस्तों कि अश्विन यार्डी को कैप जेमिनी इंडिया का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है, ठीक है। अश्विन यार्डी को सीईओ नियुक्त किया गया, जबकि चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया है? श्रीनिवास कंदुला को। आपको बता दें दोस्तों कि कैप जेमिनी जो है ये पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय है और फ्रांसीसी, आपको बता दें कि एक फ्रांसीसी बहुराष्ट्रीय पेशेवर सेवा और व्यापार परामर्श निगम है ये। मुख्यालय कहाँ है? फ्रांस के पेरिस में, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। कैप, कैप जेमिनी इंडिया का नया चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया? श्रीनिवास कंदुला, जबकि सीईओ कौन बन गए हैं? अश्विन यार्डी। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने 2019 को सहिष्णुता का वर्ष घोषित किया गया है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएई ने, ठीक है? आपको बता दें कि दो हज़ार सत्रह दिसंबर दो हज़ार अठारह को संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति जो हैं दोस्तों, शेख खलीफा नाहयान, प्रेसिडेंट कौन है? शेख खलीफा नाहयान ने 2019 को सहिष्णुता का वर्ष घोषित किया है, ठीक है? आपको बता दें दोस्तों 2019 संयुक्त अरब अमीरात को सहिष्णुता के लिए वैश्विक केंद्र के रूप में उजागर करेगा और स्थानीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समुदायों में सह अस्तित्व और शांति के मूल्यों को बढ़ावा देगा, ठीक है? सहिष्णुता का वर्ष पांच मुख्य आधारों पर ध्यान केंद्रित करेगा, ठीक है? तो यूएई की बात करें तो कैपिटल क्या है यहाँ की? संयुक्त अरब अमीरात की अबू धाबी है। और संयुक्त अरब अमीरात की जो सबसे बड़ी सिटी दोस्तों, लार्जेस्ट सिटी है, वो है दुबई, ठीक है? कैपिटल है अबू धाबी। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, कई लोगों को लगता है कि यूएई की कैपिटल क्या है दुबई, लेकिन यूएई की कैपिटल है अबू धाबी, तो आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एफ ए ए ने भारत के लिए उच्चतम विमानन सुरक्षा रैंकिंग बरकरार रखी है। एफ ए ए का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है? फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा आकलन श्रेणी वन बनी हुई है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, इसका full form federal aviation administration. आप देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, भूपेश बघेल ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो भूपेश बघेल दोस्तों छत्तीसगढ़ के नए सीएम बने हैं, ठीक है। इससे पहले थे रमन सिंह। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या, आज का हमारा क्वेश्चन है, किसे फिक्की का नया उपाध्यक्ष बनाया गया है? फिक्की का नया उपाध्यक्ष किसको बनाया गया है? फिक्की के बारे में सारी डिटेल के साथ आप लोग इसका आंसर जरूर लिखेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। हमारे साथ एक्टिव जरूर रहिए। डेली आप दोस्तों मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।